अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे आने वाली नई वीडियो को देखने के लिए बेल आइकॉन पे क्लिक करें आज हम लोग बनाएंगे इंस्टंट ओट्स इटली इसमें दाल और चावल का बिलकुल इस्तमाल नहीं किया है यह ओड्स में से ही बनेगा बहुत ही हल्दी है जो आप डाइट में भी इस्तमाल कर सकते हैं इसे इसे बनाने के लिए हम लोग ओड्स लेंगे उसे मिकसर जार मे ग्राइन करके इस तरह से पाउडर फोर्म में बना लेंगे अभी एक बाउल लेंगे उसमें सबसे पहले डालेंगे ओट्स मैंने एक कप लिया है ओट्स उसमें एक चमच सिफ बेसन डालेंगे एक बड़ा कप ओट्स है उसमें एक चमच बेसन दो चमच इसमें सूजी याने रवा डालेंगे वेजिटेबल्स में गाजर और मटर लिया है आप बीन्स, कॉन, कैपसिकम ले सकते हैं अपनी चोईस से इससे काफी हल्दी हो जाती है इडली अधरक लसुन और मिर्ची का पेज बना लेंगे मिक्सी जार में और उसे भी डालना है एक कब दही डालेंगे नमक स्वादन उसार इसे अच्छे से थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे इसके बाद इसमें अम लोग पानी डालके इसका बैटर बनाएंगे इस तरह से कंसिस्टनसी होनी चाहिए रखने के बाद भी यह थिक होता जाता है पूर्स पानी एब्जॉब करते हैं तब तक ट्रेस को ग्रीस कर लेंगे हम लोग औहिल से भी जब बैटर हमें ट्रेस में डालना है उससे पहले आदा चम्मच इसमें इनो डालेंगे और फटा-फट से इसे फेट लेंगे अच्छे से जैसे इनो मिक्स हो जाए करने के बाद इस तरह से बैटर जो है फलफी हो जाएगा और इंस्टंटली हमें इसे ट्रेस में डालना है वेट नहीं करना है सब ट्रेस में अच्छे से हम लोग भर लेंगे और इसे 15 मिनट के लिए हम लोग स्टीम करेंगे जैसे नॉर्मल इडली को करते हैं 15 मिनट स्टीम करने के बाद इसे अभी चेक करेंगे हम लोग तुद्पिक से चेक करें अगर तुद्पिक क्लीन निकलता है मिनट जो है रेड़ी है यह बहुती सॉफ्ट इडली बनती है अन्डा होने के बाद इसे हम लोग डीमोल करेंगे देखे कितनी सॉफ्ट और स्पंजी इडली बनी है इंस्टंटली खाने में भी टेस्टी भी है और हेल्दी भी है कितनी सॉफ्ट है फर्मेंटेशन के लिए भी नहीं रखना है अमें इसे और इंस्टंटली बनाना है एक बार ज़रूर बनाएं यह हेल्दी ओट्स इडली बहुत ही टेस्टी है और कमेंट सेक्षन में मुझे जरूर बताएं कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा और मेरा वीडियो देखने के लिए तांक यू